नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपका सोशोलॉजी के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का हेडिंग बना करके दिखाऊंगा और बताऊंगा कि हेडिंग कैसे बनाया जाता है। तो आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा जो आपके ba exam में काम करेगा। तो आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और प्रश्न का हेडिंग बना करके सीखते हैं। दोस्तों ba exam में किसी भी क्वेश्चन का हेडिंग बनाने के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ना है और पढ़ करके समझने की कोशिश करना है कि क्वेश्चन के अंदर क्या पूछा जा रहा है, क्योंकि जब तक आप क्वेश्चन को पढ़ेंगे नहीं, समझेंगे नहीं, तब तक ना तो आप उस क्वेश्चन का हेडिंग बना पाएंगे और नहीं आप उस क्वेश्चन का आंसर लिख पाएंगे। तो सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ना है और पढ़ करके समझना है। उसके बाद दूसरे स्टेप में क्या करना है कि क्वेश्चन के अंदर देखना है कि कौन कौन से पॉइंट दिया हुआ है जिसका इस्तेमाल करके आप हेडिंग बनाएंगे। जैसे दोस्तों यहाँ पे आपका क्वेश्चन दिया हुआ है कि संस्कृति से आप क्या समझते हैं, इसकी विशेषताओं की व्याख्या कीजिए। अब दोस्तों अगर आपको इस क्वेश्चन का हेडिंग बनाना है तो हेडिंग कैसे बनाएंगे। हेडिंग बनाने के लिए सबसे पहले आप क्वेश्चन को पढ़ेंगे, पढ़ करके समझेंगे। उसके बाद दूसरे स्टेप में क्वेश्चन के अंदर पॉइंट को देखेंगे और तीसरे स्टेप में आप इस क्वेश्चन का हेडिंग बनाएंगे। तो आइए दोस्तों देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और इस क्वेश्चन का हेडिंग बना करके देखते हैं। दोस्तों क्वेश्चन का आ रहा है कि संस्कृति से आप क्या समझते हैं, इसकी विशेषताओं की व्याख्या कीजिए। यानी कि संस्कृति क्या होता है, संस्कृति से आप क्या समझते हैं, संस्कृति की विशेषताओं की व्याख्या कीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोगों ने क्वेश्चन को पढ़ करके समझ लिया। अब दोस्तों दूसरे स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, दूसरे स्टेप में दोस्तों हम लोग इस क्वेश्चन के अंदर पॉइंट को देखेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों अगर पॉइंट की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका पहला पॉइंट हो जाएगा संस्कृति, क्योंकि दोस्तों क्वेश्चन में संस्कृति के बारे में पूछा गया है। तो यहाँ पे दोस्तों आपका पहला पॉइंट हो जाएगा संस्कृति। अब दोस्तों दूसरे पॉइंट की बात करें तो यहाँ पे दोस्तों आपका दूसरा पॉइंट हो जाएगा आप क्या समझते हैं, यानी कि संस्कृति से आप क्या समझते हैं। तो आपका दोस्तों यहाँ पे पहला पॉइंट हो जाएगा संस्कृति और यहाँ पे दोस्तों आपका दूसरा पॉइंट हो जाएगा संस्कृति से आप क्या समझते हैं। अब दोस्तों तीसरे पॉइंट की बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों आपका तीसरा पॉइंट हो जाएगा इसकी विशेषताओं की व्याख्या कीजिए। किसकी विशेषताओं की व्याख्या कीजिए, यानी कि संस्कृति की विशेषताओं की व्याख्या कीजिए। ये दोस्तों आपका हो जाएगा तीसरा पॉइंट। तो दोस्तों देखा जाए तो इस क्वेश्चन के अंदर आपका टोटल तीन पॉइंट दिया हुआ है जिसका इस्तेमाल करके हम लोग हेडिंग बनाएंगे। तो अब दोस्तों इस क्वेश्चन का पहला हेडिंग हम लोग क्या लिखेंगे, तो दोस्तों मैं आपसे हर वीडियो में बताता हूँ कि किसी भी क्वेश्चन का पहला हेडिंग या तो परिचय लिखेंगे, या तो प्रस्तावना लिखेंगे, या तो परिभाषा लिखेंगे, या तो भूमिका लिखेंगे। तो दोस्तों ये सोशोलॉजी का क्वेश्चन है, इसलिए दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे दोस्तों हम लोग पहला हेडिंग लिखेंगे संस्कृति की परिभाषा। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग पहला पॉइंट देंगे और यहाँ पे दोस्तों पहला पॉइंट देकर हम लोग इसका पहला हेडिंग लिखेंगे संस्कृति की परिभाषा। यानी कि इस पूरे क्वेश्चन का, यानी कि जो पूरा क्वेश्चन आपका दिया हुआ है इस पूरे क्वेश्चन का हम लोग लिखेंगे संस्कृति की परिभाषा। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा पहला हेडिंग हो जाएगा संस्कृति की परिभाषा, यानी कि संस्कृति क्या होता है, संस्कृति किसे कहते हैं। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले हम लोग लिखेंगे संस्कृति की परिभाषा। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोगों ने पहला हेडिंग लिख लिया इस क्वेश्चन का। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग दूसरा पॉइंट देंगे और यहाँ पर दूसरा पॉइंट देंगे दोस्तों यहाँ पर दूसरा हेडिंग क्या लिखेंगे, तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग दूसरा हेडिंग लिखेंगे संस्कृति का शाब्दिक अर्थ। यानी कि सबसे पहले तो हम लोगों ने परिभाषा लिखा, अब यहाँ पर दूसरा हेडिंग लिखेंगे संस्कृति की शाब्दिक अर्थ या संस्कृति का शाब्दिक अर्थ। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा दूसरा हेडिंग हो जाएगा संस्कृति का संस्कृति का शाब्दिक अर्थ, यानी कि संस्कृति का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, यहाँ पे दोस्तों हम लोग दूसरे हेडिंग में लिखेंगे संस्कृति का शाब्दिक अर्थ। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग तीसरा पॉइंट देंगे और यहाँ पे दोस्तों हम लोग इस क्वेश्चन का तीसरा हेडिंग क्या लिखेंगे, तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग इस क्वेश्चन का तीसरा हेडिंग लिखेंगे संस्कृति की विशेषताओं की व्याख्या कीजिए। क्योंकि दोस्तों क्वेश्चन में पूछा हुआ है कि इसकी विशेषताओं की व्याख्या कीजिए, तो हम लोग क्या करेंगे, तीसरे पॉइंट को लेके, ये जो आपका तीसरा पॉइंट दिया हुआ है, तीसरे पॉइंट को लेकर के हम लोग तीसरा हेडिंग लिखेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा तीसरा हेडिंग हो जाएगा संस्कृति की विशेषताएं। यहाँ पे दोस्तों हम लोग लिखेंगे संस्कृति की, संस्कृति की विशेषताएं, यानी कि संस्कृति की जो जो भी विशेषताएं हैं, यहाँ पे दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, पॉइंट नंबर एक, पॉइंट नंबर दो, पॉइंट नंबर तीन, इस तरीके से करके हम लोग संस्कृति की विशेषताएं लिखेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे दोस्तों हम पॉइंट नंबर एक देंगे और पॉइंट नंबर एक देंगे दोस्तों यहाँ पे संस्कृति की पहली विशेषता लिखेंगे सीखा हुआ व्यवहार। यानी कि जो संस्कृति होता है दोस्तों ये सदियों से चला हुआ आ रहा है और ये दोस्तों व्यवहारिक होता है, समाज में दोस्तों हर किसी के पास होता है, तो इसको दोस्तों हम लोग लिखेंगे सीखा हुआ व्यवहार। यहाँ पे दोस्तों हमारा पहला हेडिंग हो जाएगा संस्कृति की विशेषता में पहली विशेषता हो जाएगी सीखा हुआ व्यवहार। यहाँ पे दोस्तों हम लोग लिखेंगे सीखा हुआ व्यवहार। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग दूसरा पॉइंट देंगे और यहाँ पे दोस्तों दूसरा पॉइंट देके हम लोग दूसरी विशेषता यहाँ पर लिखेंगे संचारशीलता। यहाँ पे दोस्तों हम लोग लिखेंगे संचारशील या फिर संचारशीलता, क्योंकि दोस्तों ये जो संस्कृति होता है ये दोस्तों एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में आता जाता रहता है व्यवहार के द्वारा, बातचीत के द्वारा, इसलिए दोस्तों इसको दूसरी विशेषता इसकी हो जाएगी संचारशील। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग तीसरा पॉइंट देंगे और यहाँ पे दोस्तों तीसरा पॉइंट देंगे इसकी तीसरी विशेषता लिखेंगे सामाजिक, क्योंकि दोस्तों जो संस्कृति होता है दोस्तों ये क्या होता है, सामाजिक होता है, यानी कि हर किसी के पास होता है, समाज में हर किसी के पास होता है, इसलिए दोस्तों इसकी तीसरी विशेषता है संस्कृति की तीसरी विशेषता हो जाएगी सामाजिक। अब दोस्तों यहाँ पर हम लोग चौथा पॉइंट देंगे और यहाँ पर दोस्तों चौथा पॉइंट देंगे इसका चौथा विशेषता लिखेंगे आदर्शात्मक। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग पांचवा पॉइंट देंगे और यहाँ पे दोस्तों पांचवा पॉइंट देके हम लोग संस्कृति की पांचवा विशेषता लिखेंगे। यहाँ पे दोस्तों पांचवा विशेषता हो जाएगा आवश्यकताओं की पूर्ति। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग पांचवा विशेषता लिखेंगे आवश्यकताओं की, आवश्यकताओं की, आवश्यकताओं की पूर्ति, यानी कि दोस्तों जो संस्कृति होता है, यानी कि जो व्यवहार होता है, संस्कृति होता है, जो संस्कार होता है, उसके द्वारा दोस्तों क्या होता है कि आवश्यकताओं की पूर्ति किया जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा पांचवा विशेषता हो जाएगा आवश्यकताओं की पूर्ति। अब दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे छठा पॉइंट देंगे और यहाँ पे दोस्तों इसकी छठा विशेषता लिखेंगे अनुकूलन की क्षमता। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा छठा हेडिंग हो जाएगा अनुकूलन की, अनुकूलन की क्षमता, अनुकूलन की क्षमता। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोगों ने छह हेडिंग लिख लिया, यानी कि जो संस्कृति की विशेषता है इसके अंदर दोस्तों हम लोगों ने छह पॉइंट लिख लिया। अब दोस्तों यहाँ पे क्या करेंगे, हम लोग सातवां पॉइंट देंगे और यहाँ पे दोस्तों सातवां पॉइंट देके हम लोग यहाँ पे सातवां हेडिंग लिखेंगे एकीकरण की क्षमता, यानी कि जो संस्कृति होती है दोस्तों उसके द्वारा जो है कि पूरे समाज को, पूरे देश को एकता में बांटा जा सकता है। इसलिए दोस्तों यहाँ पे सातवां जो है कि हमारा हेडिंग हो जाएगा एकीकरण की, एकीकरण की क्षमता, यानी कि जो संस्कृति होती है उसके द्वारा दोस्तों पूरे देश को, पूरे समाज को एकता में, एकता के सूत्र में बांधने की क्षमता है। इसलिए दोस्तों यहाँ पर हम लिखेंगे सातवां पॉइंट, एकीकरण की क्षमता। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोगों ने क्या किया कि हम लोगों ने क्वेश्चन को लेकर के क्वेश्चन का जो पॉइंट दिया हुआ है, यहाँ पर दोस्तों हम लोगों ने संस्कृति की विशेषता में यहाँ पर सात विशेषता लिख लिया, यानी कि हम लोगों ने तीन हेडिंग बना लिया और यहाँ पर दोस्तों संस्कृति की विशेषता में सात विशेषता लिख लिया। अब दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, क्वेश्चन को थोड़ा देख लेंगे। तो दोस्तों हम लोगों ने क्या किया कि सबसे पहले संस्कृति वाले पॉइंट को लिख लिया, उसके बाद आप क्या समझते हैं इसको भी लिख लिया, और आगे दोस्तों हमारा जो था इसकी विशेषताओं का व्याख्या कीजिए, इसको भी हम लोगों ने लिख लिया। अब दोस्तों आगे हमारा कोई भी पॉइंट नहीं बचा हुआ, तो आगे हम लोग क्या करेंगे, अगर हमको याद आएगा तो लिखेंगे, नहीं आएगा तो हम लोग निष्कर्ष लिखेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर दोस्तों हम लोग थोड़ा लिख लेंगे संस्कृति का महत्व। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर दोस्तों हम लोग यहाँ पे चौथा पॉइंट देंगे और यहाँ पे दोस्तों हम लोग चौथा हेडिंग लिखेंगे संस्कृति का महत्व, यानी कि संस्कृति का महत्व क्या होता है। यहाँ पे दोस्तों हम लिखेंगे संस्कृति का महत्व। चूंकि दोस्तों ये प्रश्न में नहीं है, ये जो पॉइंट मैं लिख रहा हूँ दोस्तों संस्कृति का महत्व, ये पॉइंट दोस्तों आपके प्रश्न में नहीं पूछा है, लेकिन दोस्तों हम लोग जो है कि क्वेश्चन को अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करने के लिए यहाँ पे दोस्तों हम लोग अपने मन से लिखेंगे संस्कृति का महत्व। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोगों ने चार हेडिंग बना लिया। अब दोस्तों लास्ट में क्या करेंगे, अगर हमको कोई पॉइंट याद आएगा तो लिखेंगे, नहीं आएगा तो क्या करेंगे, यहाँ पे दोस्तों हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पे दोस्तों हम लोग पांचवा पॉइंट देंगे और पांचवा पॉइंट देंगे दोस्तों यहाँ पांचवा हेडिंग लिखेंगे निष्कर्ष, यानी कि इस क्वेश्चन का क्या निष्कर्ष निकलता है, लास्ट में दोस्तों हम लोग निष्कर्ष लिख देंगे, तो हमारा जो क्वेश्चन दिया हुआ है उसका हेडिंग कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आपको क्या करना है कि एग्जाम में किसी भी क्वेश्चन का हेडिंग बनाने के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ करके समझ लेना है कि क्वेश्चन के अंदर क्या पूछा जा रहा है, उसके बाद दूसरे स्टेप में क्वेश्चन के अंदर पॉइंट को देख लेना है और तीसरे स्टेप में क्वेश्चन का हेडिंग बनाना है। और एक बात को हमेशा याद रखिएगा दोस्तों कि किसी भी क्वेश्चन का पहला हेडिंग दो सब्जेक्ट को छोड़ करके, हिंदी और इंग्लिश, हिंदी और इंग्लिश को छोड़ करके दोस्तों आपका कोई भी सब्जेक्ट रहेगा उसका जो आपका पहला हेडिंग रहेगा या तो प्रस्तावना रहेगा, या तो परिभाषा रहेगा, या तो परिचय रहेगा, या तो भूमिका रहेगा। उसके बाद जो आप लास्ट में लिखेंगे, लास्ट में दोस्तों आपका निष्कर्ष रहेगा। ध्यान से देखिए, लास्ट में आपका निष्कर्ष रहेगा। पहले आपका क्या रहेगा, मैंने आपको जो चारों बताया उसके अंदर से कोई एक रहेगा, और बीच में दोस्तों क्या लिखेंगे आप, तो बीच में दोस्तों आप वही लिखेंगे जो आपके क्वेश्चन में पूछा जाएगा। तो दोस्तों आज इस वीडियो को मैं यहीं पे स्किप करता हूँ, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।